अस्सलाम आलेकुम नाजरीन टेक टीवी के पाकिस्तान स्टोडियो से मैं हूँ उस्मा आरेफ सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइन्स लाग मार्च सियासी मसला है जिसका सियासी हल हो सकता है चीफ जस्टिस का कहना था कि अगर वाजिय तोर पर आएनी खिलाफ परदी का खतरा हो तो अदलिया मदाखलत करेगी सुप्रिम कोर्ट ने लाग मार्च के खिलाफ दर्खवास गैर मौसर होने पर निम्टा दी वो मुझे दुबारा मारने की कोशिश कर सकते हैं इमरान खान का कहना है कि मुझे रास्ते से हटाने का वाहिद तरीका मुझे मारना है इमरान खान हफ़ते को रावात में रावल पिंडी पहुचने की तारीख देंगे जामई कराची में चीनी असाद्जा पर हमला मफरूर मुल्जमान के नाकाबले जमानत वारंट जारी मुकदमे में एक मुल्जम दादबक्ष ग्रिफतार है सर्दियों की आमद से कबल ही सूई गैस का बुरहान शेहरियों का गैस कंपनी से रात में गैस की लोड शेडिंग ना करने का मुतालबा कोईटा में गैस बंदिश के खिलाफ शेहरियों का धरना हैडलाइन्स आपने जानी और अब खबरे तफसील के साथ खिलेजियों फचक फईसे लाफ वाफ यहार खिलेजियों के लाफ वाहर खिलीजियों की लेख शेडियों के का बज़ए लूंवेश्य के लूए ऑैसियों के लिएने बेज़ 19 अजियों एंदियों के लेखी खिलाइब अवेर 0,7-1-1-2-2 जा-ज ऑ 5. चीफ जस्टिस आफ पाकिस्तान जस्टिस अमर अता बंद्याल ने लॉग मार्च के खिलाफ दर्खुास की समात में रिमाक्स दिये हैं कि लॉग मार्च सियसी मसला है जिसका सियसी हल हो सकता है तफिला जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट तो नई दर्फवास दाय की जा सकती है चीफ जेस्टिस ने कहा कि अगर वाहसे तापर आईनी खिलाफ वर्जी का खत्रा हो तो अद्लिया मताखरत करेगी कामरान मरतजा ने जवाब दिया कि दर्खवास में माजी की आईनी खिलाफ वर्जीयों का हवाला भी मौजूद है चीफ जैस्टिस ने कहा कि हो सकता है खिलाव वर्जियों पर दूसरे फरीक का अपना मॉकफ हो सूप्रीम कोट के हक्म के खिलाव वर्जी पर अदालत के लिए मौमला पेची दहो जाता है अदालत, हुक्म, अमल, दरामत के लिए होते हैं जेस्टिस आईशा मलिक ने कहा कि इंतिजामिया को मतहरिक करने के वो अपना किरदार अदा करे आए रोज इसलामबाद में पार्लिमिन्ट समेट कई जगों पर एहतिजाज होते हैं क्या कभी बाकी एहतिजाजों के खिलाफ आप अदालतों में गए हैं एक मखसूस जमात के लौंग मार्च में ही अदालत की मदाखलत क्यों दर्कार है चीफ जेस्टिस पाकिस्टान अमर अता बंदियान ने कहा कि समझ सकते हैं कि आप मौझूदा सूरत हाल से परेशान हैं मुट में हंगामा नहीं अमन और आमान चाहते हैं ऐसा हुकम नहीं देना चाहते जो गबल लौंग मार्च के खिलाब दर्कार गार मौसर होने पर निम्टा दी और हुकम दिया कि अगर हालात खराब हुए तो नई दर्कार की जा सकती है चेर्मेन पीटी आई अमरान खान की जेरे सदारत इजलास में अहम फैसले किये गए और कहा गया कि अमरान खान हफ़ते को रवात में रावल पिंडी पहुचने की तारीख देंगे दिगर एहवाल जानते हैं इस सिपोर्ट में चेर्मेन पीटी आई अमरान खान की जेरे सदारत इजलास में अहम फैसले किये गए और कहा गया कि अमरान खान हफ़ते को रवात में रावल पिंडी पहुचने की तारीख देंगे इमरान खान ने फ्रांसीसी नियूस चैनल को इंटर्विव देते हुए कहा कि वो मुझे खत्म करना चाहते हैं क्यूंकि मेरी पार्टी पाकिस्तान की सबसे मगबूल तरीं सियासी जमात है और मुझे बड़े पैमाने पर आवामी हमायत हासिल है उन्होंने मज़ीद कहा कि मुझे रास्ते से हटाने का वाहिद तरीका मुझे मारना है लहाज़ा खत्रा अभी भी मौझूद है इमरान खान ने कहा कि इस साज़िश का तो मैंने हमले से छे हफ़ते कबल ही एक जलसे में बता दिया था और ये भी कहा था कि इस हमले को मझहबी रंग दिया जाएगा दूसरी जानिब चेर्में तरीक इंसाफ इमरान खान की जेरे सदारत पार्टी राहनुमा का मशावरती इजलास हुआ मशावरती इजलास में हकीकी अजादी मार्च के आइंदा के मराहिल और रावल पिंडी पहुँचने की तारीख के हवाले से मौमलात पर खौर किया गया इजलास में विपाकी हुकूमत के एकदमात और जवाबी हिकमत अम्री पर भी खौर हुआ इजलास में तैह हुआ के इमरान खान हबते को रवात में खिताब के दौरान इस बात का फैसला करेंगे कि सबने रावल पिंडी कब पहुचना है इस हवाले से पी टी आई रहनुमा असद उमर ने समाजी राप्ती की वैब साइट पर कहा के लाउंग मार्च किये पिंडी आमत की तारीख का एलान इमरान खान हफ़ते को जलसे में करेंगे कराची के इंसिदादे देशतगर्दी अदालत ने कराची यूनिवरसिटी में चीनी असादजा पर खुदकुश हमले केस में मफरूर छे मलजमान के वारंट गरिफतारी जारी कर दिये हैं दिगर एहवाल जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट कराची के इंसिदादे देशतगर्दी अदालत ने कराची यूनिवरसिटी में चीनी असादजा पर खुदकुश हमले केस में मफरूर छे मलजमान के वारंट गरिफतारी जारी कर दिए मफ्रूर मुल्जिमान में खुदकुश हमला आवर शारी बलोच का शोहर हैबतान बलोच, बशीर जेब, रह्मान गुल, खलील और फवाजा, तर्जमान कलदन वी एल ए मीर सफीर शामिल है केस में एक मुल्जिम दादबख्ष के रिफतार है जिसे जुलाई 2022 को मचली चौक हॉक्स पे से रिफतार किया गया था, फुलिस के मताबिक मुकदमे में एक मुल्जिम दादबख्ष के रिफतार है, मुल्जिम दादबख्ष ने अपने शरीक मुल्जिम नासिर के साथ चीन जबान की तालीम देने वाले कन्फूशिस इंसिट्यूट के गेट पर खातून बंबार ने एन उस वक्त को धमाके से उडा लिया था जब चीनी असादिजा की वैन अंदर दाखल होने वाली थी सर्दियों की आमद से कबल ही शहर रिकाईद में सुई गैस का बोहरान शिद्दत अख्तियार कर गया तफ्सिला जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट सर्दियों की आमद से कबल ही शहर भर में सुई गैस का बोहरान शिद्दत अख्तियार कर गया सुई सजन गैस कंपनी की जानिब से शहर के मुफ़त अलाको नौर्ट कराची, नियू कराची, शादमान टाउन, सरजानी टाउन, नाजमाबाद, रिजविया सुसाइटी, नाजमाबाद, फेडरल भी एरिया, लांडी, कौरंगी, शाफ फैसल कॉलोनी, औरंगी टाउन, क सुई गैस की लोड शेडिंग और कम प्रेशर की वज़ए से, शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पर रहा है, जिसकी वज़ए से, उन्हें महंगे दामों खाने पीने की अशिया खरीद कर गुजारा करना पर रहा है, शहरी हलकों का कहना है कि अभी तो सर्दिय शुरू भी नहीं हुई कि गैस की बत्तरीन लोड शेडिंग का सिलसला शहर भर में चारी है, शहर में गुजश्टा चन्द माह के दौरान घरों में सुई गैस भर जाने की वज़ए से, ना सिरिब कई धमाके हो चुके हैं, बलके खानदान के खानदान भी उज़ड गए है शेरी हलकों का कहना है कि सुई सेधन गैस कमपनी को अगर गैस लीकिज की शिकायत भी कराई जाये तो उनकी जानब से अदम दिलचस्पी का मुजहरा किया जाता है दूसी जाने कोईटा के अलाके नहसार के रहाईशों ने गैस बंदिशके खिलाद गैस ऑफिस के सामने एहतिजाच किया और मकरदी दफ्तर के बाहर धर्ना देते हुए एहतिजाजी कैम कायम किया मुझारीन ने गैस मुकामल बहाल होने तक एहतिजाज जारी रखने का ऐलान करते हुए कहा कि सर्दी की शिद्दत में इजाफे के साथ ही गैस गैस गाइब हो गई और चूले ठंडे पड़ गए है जब तक गैस बहाल नहीं की जाती एहतिजाज का सिलसला जारी रहेगा मजीद खबरे भी बुलेटन का हिस्सा होंगी मगर यहां लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक